वाइव एक आपको सीले हुए प्लाजो पैंट इसे हमें पॉक्ट लगाना तो चलते हैं पॉक्ट लगाएंगे कैसे चलिए मैं आपको बताऊंगी पॉक्ट लगाना इसे का बचा हुआ और इसे क्या करेंगे हमें इस तरह से डवल करना करना है डवल फुल्द करने क्वाद इसमें पॉकेत का नहीं किपना लेना है कि फेंट क्रेंट लेनी है 11 नहीं लेंगे यह देखे नीछ तरह रबारण पर । नीचे इस तरह से मैं यह यह आप निच ले लिए अब इसमें गोल सेफ देंगे इसकी चौराइए हमने ली है 12 इंच तो 6 इंच इसका हाप है अब इसमें हमें गूल सेफ देना वह कैसे देंगे तो देखें तो हमें क्या करना है इस तरह से यह देखें इस तरह से यहां यहां से हम क्या करेंगे यहां फाइप इंच पे मार्किंग करेंगे और यहीं से हमें हलका हलका से इसमें मुल शेफ डिला पोगेट अपड़ाना किẤ उस तरई से क्या करेंगे इसमें कट कर से क assembinar अब चलते हैं लगाएंगे कैसे compensation स्टिच करें करना करना है तो हम राइट साइड आप हम यहां से क्या करेंगे थे करेंगे यहां चोड़ना हमें शीष पहसे कि बादा से ख्रकट कर तो यह वाले से ए चलाए पिगका चलेसे दिफाते हैं तोsel जाना है तो में मmost inch पर आगर किरना कर दिखाते हैं तो नहीं करना है सबसे पहले यह पॉकेट करने इसे यहां झाल से यह करते हैं इसे ढ jury करते हैं कि यहीं स्टिश करके करते हैं कि और शीदा करने का दब लगाएंगे का से त् छलग계 लगा कर दिखाते हैं दूपन कि प्लाजो पेंट यहां लगाना है यहां से इसे उपर में यहां इस्टिशिंग में जाएगी यहां तो यहां पर मार्क करते हैं और यहां तक इसे हमें ओपन करना है तो यहां तक चलते हैं ओपन करते हैं यह जो हमारी स्टिशिंग की सेंटर है यहां से यहां तक खोल कर ओपन कर लेंगे तो अंदर की तरफ से इसे क्या करना है यहां से कट करना है देखे बहुत ही आसान है यह सिलेवे प्लाजो पेंट में यह पॉकेट लगाना देखे यहां और फिर यहां है जो हमने मार्किंग की थी यह मार्किंग तक खोल देना है यह देखे यह इस तरह इस तरह से खोलने के बाद यहां से यहां त खुल गई यहां देखिए हमारा ओफिन होगा इस हम यह होग चलते हैं लगाते हैं आपको दिखाते ही लगेगा कैसे अंदर की तरफ से हमें इसको एडो करना है यह को पोकेट को चाहिए हुएह जोगे click इस पॉकेट को हमें उल्टा करना है उल्टा करने के बाद इसे देखिए यह वाला सेंटर को और यह वाले सेंटर को यह दोनों को मिलाना है इस तरह से एक स्टीच करके इसे पॉकेट को पॉकेट वाला यह नीचे वाला जो पाथ है इसे इस तरह से स्टीच करके इसे इस तरह से जोएंड हो गई अब हमें इसे क्या करना है इसे सीधा करेंगे अंदर के तरफ से सीधा करेंगे इस तरह से अंदर के तरफ से सीधा करेंगे इस तरह से अंदर के तरफ यह चली गई हमारी यह पॉफेट इस तरह हमें क्या करना अंदर के तरफ से एक साइट का और करना है यह वाले को इससे क्या करना है इस तरह से और इस तरह से पकड़के इसे स्टीच करके रेडी करना है तो चलते हैं इसे पकड़के इस तरह से फोल्ड करके स्टीच करके इसको रेडी करते हैं फोकेट वाले को और नीचे वाले को यह दूनों को बड़ाबर करके ही हमें स्टिच करना है तो यह सीधा पर से स्टिच करना है फिर हमारी पोकेट इस में लग गई अब हमें क्या करना हैं यह वाले को इसके उपर से एक स्टिच करके करना है यह वाले को यह वाले को हमें क्या करना है उपर की तरफ से यह देखे इसके अंदर से इस तरह से उपर से इसे स्टीच कर ला है ताकि यह अच्छे से बैठ जाए अंदर से इसे क्या करना है यह जो पॉकेट इसे कभी आगे की तरफ से कड़के देखे इस तरह से इसके उपर इस तरह से इसे अंदर के तरफ से फोल्ड करके इसे स्टीच करेंगे यह देखे इस तरह बहुत ही इस यह पॉकेट लगाना इस तरह से आगे की तरफ स्टिच करना है इस चिथे कर से यहां से से कट करेंगे देखे इस तरह से तो कभी भी यह पोकेट आप लगा थे इस अगे के तरब से कड़़ देखे इस तरह से चिथे इस तरह से नहीं हैं गल पह सो करका कीक दघला क्ड़erson तो यह हमने से right side लगाया है, तो राइड-side ही pocket लगाएंगे, इसने पिलाजो पैंट में, इस चरेट पैंट में या किसी भी तरह की पैंट में चिले हुए पैंट में आप यह pocket लगा कर सकते हैं, तो friends कảiसे लिए हमारी आज की प्लाजो पैंट में pocket लगाने के method हमें comment किजेग अगर हमारे चैनल के फर्स टाइम मैंने थे हमारे चैनल को सस्क्राइब कीज़ेगा सेर कीज़ेगा फिर मिलती हूं नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बैबाए